नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल comics life में। शुरू करते हैं SHERBAAJ series की एक और मज़ेदार comics, SHERBAAJ और SARPCHADI KA RAHASAY PART 2। रूबी, यह रूबी कौन है? रूबी हजारिका मेरा क्लास फेलो था, हम अच्छे दोस्त थे। इन दिनों वह आसाम फॉरेस्ट डिपार्टमेंट में ऑफिसर है। उसने मुझे बुलाया है, वह किसी परेशानी में है। तुम गुवाहाटी के लिए उपलब्ध पहली फ्लाइट से मेरी सीट बुक करा दो। मैं जल्द से जल्द रूबी के पास पहुंच जाना चाहता हूँ। ओह, ठीक है। लगभग दो घंटे बाद SHERBAAJ इंडियन एयरलाइंस के विमान से गुवाहाटी के लिए उड़ान भर चुका था। गुवाहाटी पहुंच SHERBAAJ ने टैक्सी पकड़ी और जोरहाट होते हुए कांजीरंगा रिजर्व फॉरेस्ट में स्थित हजारिका के बंगले पर पहुंच गया। SHERBAAJ को देखते ही हजारिका ने उसे अपनी बाहों में भर लिया। SHERBAAJ, मेरे दोस्त, मैं जानता था तुम जरूर आओगे। तुम बुलाओ और मैं ना आऊं, ऐसा भला कभी हो सकता है? तब हजारिका गार्ड को SHERBAAJ का सूटकेस अंदर ले आने का आदेश दे SHERBAAJ को बंगले में ले आया। सफ़र में कोई तकलीफ तो नहीं हुई? तकल्लुफ की बातें छोड़ो दोस्त, यह बताओ तुमने मुझे यहाँ क्यों बुलाया है? तुम सफ़र से आए हो, कुछ देर आराम कर लो, फिर बातें होंगी। आराम तो मुझे तब मिलेगा जब तुम्हारी परेशानी दूर होगी। तब हजारिका ने अब तक घटी घटनाओं की जानकारी SHERBAAJ को दे दी। सारी बात सुनने के बाद SHERBAAJ बोला, क्या कालूराम के कमरे में तुम्हें कोई ऐसा निशान नहीं मिला जिससे यह लगता हो कि कालूराम की मौत में तबाला का ही हाथ है? वहाँ एक छड़ी पड़ी थी जिसका आकार हूबहू सर्प जैसा था। पहले तो इंस्पेक्टर गोगोई और मैंने उस छड़ी पर ध्यान नहीं दिया था, पर दूसरे दिन जब मैं मृत गैंडे की तहकीकात के सिलसिले में तिन्नाली गांव गया तो वैसी ही छड़ी मुझे ओझा तबाला की झोपड़ी में रखी नजर आई। मैं वहां से लौटने के बाद कालूराम के कमरे में उस सर्प छड़ी की तलाश में गया, पर वह छड़ी वहां नहीं थी। इसका मतलब यह हुआ कि जो सर्प छड़ी तुमने तबाला की झोपड़ी में देखी थी वही वह छड़ी थी जो कालूराम के कमरे में थी। हाँ, मुझे भी यही शक हो रहा है, पर मेरी समझ में यह नहीं आ रहा है कि वह छड़ी कालूराम के कमरे में कैसे आ गई, फिर वहां से गायब कैसे हो गई। सर्प छड़ी के आने जाने के पीछे कोई भी रहस्य क्यों न रहा हो, परंतु एक बात अच्छी तरह से समझ लो कि उस सर्प छड़ी और कालूराम की मौत के बीच कोई संबंध जरूर है। बेशक उस छड़ी का सर्प के समान होना और कालूराम का सर्प द्वारा डसा जाना महज एक इत्तेफाक नहीं हो सकता। मैंने सुना है कि ओझा तांत्रिक विद्या जानता है और जादू टोने टोटके आदि करता रहता है। गांव वाले उससे बहुत डरते हैं। हम्म, फिर तो हमें बड़ी सावधानी से काम लेना होगा। एक सुनियोजित योजना बनाकर तबाला पर हाथ डालना होगा। तो फिर हमें क्या करना चाहिए? मेरे दिमाग में एक योजना आई है, जरा ध्यान से सुनो। फिर SHERBAAJ हजारिका को अपनी योजना समझाने लगा। दूसरे दिन योजना मुताबिक SHERBAAJ और हजारिका ने अपना भेष बदल लिया। मैं कैसा लग रहा हूँ SHERBAAJ? खानदानी गुलाम लग रहे हो प्यारे, अब तबाला के फरिश्ते भी नहीं पहचान सकते तुम्हें।
फिर दोनों जीप में बैठकर तिन्नाली गांव की ओर चल दिए। गांव से लगभग एक किलोमीटर की दूरी पर जीप को झाड़ियों की आड़ में खड़ी कर दोनों पैदल ही आगे बढ़ गए। हजारिका, यह मत भूलना कि तुम गूंगे और बहरे हो। अगर तुम्हारी आवाज़ निकली तो हमारा सारा प्लान चौपट हो जाएगा। जी हुजूर। थोड़ी देर बाद जैसे ही उन्होंने गांव की सीमा में कदम रखा, विचित्र सी आवाज़ वातावरण में गूंजने लगी। SHERBAAJ चौंक कर बोला, यह किस जानवर की आवाज़ है हजारिका? मैंने किसी जानवर की ऐसी आवाज़ कभी नहीं सुनी। यह किसी जानवर की नहीं है। मुझे लगता है ओझा के आदमियों की नज़र हम पर पड़ गई है। वे इन आवाज़ों के द्वारा हमारे आने का संदेश उस तक पहुंचा रहे हैं। तबाला काफ़ी चालाक और ख़तरनाक किस्म का आदमी है। ऐसे लोगों से मेरा पाला अक्सर पड़ता रहता है। देखता हूँ तबाला क्या चीज़ है। खैर, तुम अपनी बोलती बंद रखना, समझे? ठीक है। फिर कुछ दूर चलने के बाद SHERBAAJ एक आदमी को रोकते हुए बोला, हम मिस्टर तबाला से मिलना मांगता। हम दूर देश से आया है। तुम जानता तबाला कहाँ रहता है? हाँ, चलिए मैं आपको उनके घर पहुंचा देता हूँ। तत्पश्चात उस आदमी ने SHERBAAJ और हजारिका को ओझा तबाला की झोपड़ी में पहुंचा दिया। तो तुम ही है मिस्टर तबाला, जिसको मिलने के लिए हम अरब से हिंदुस्तान आया है। आप लोग कौन हैं? हम शेख हातिम बिन ताई है। हमको हमारा एक अंग्रेज़ दोस्त डेविड तुम्हारा पता बताया था। हम सुना आजकल वो भी यहीं है। आपको गलतफहमी हुई है शेख साहब, मैं डेविड नाम के किसी अंग्रेज को नहीं जानता। अब आप जा सकते हैं। हम यहाँ से जाने को नहीं, बिजनेस के वास्ते आया है मिस्टर तबाला। हम तुमको माल का अच्छा कीमत देगा। खुल्लम खुल्ला बोलो, तुमको एक पीस का कितना रुपया चाहिए? रुपयों का नाम सुन तबाला के मुंह में पानी आ गया, लेकिन वह हजारिका को शंकित निगाहों से घूरता हुआ बोला, यह कौन है? यह हमारा गुलाम रसूल खान है। यह जन्म से ही गूंगा बहरा है। तुम घबराओ नहीं, जो मांगता बोलो हम देगा। हम एक पीस का पंद्रह हजार लेंगे। क्या आपको मंजूर है? मंजूर है, सोलह आना मंजूर। शेख जो कहता है करता है। हम तुमको मुंह मांगा कीमत देगा, पर माल जल्दी चाहिए। थोड़ा वक्त तो लगेगा शेख साहब, पर आपका काम हो जाएगा। दरअसल यहाँ का फॉरेस्ट ऑफिसर बड़ा सख्त आदमी है, मुझे पहले उसका इंतज़ाम करना होगा। तो जल्दी करो इंतज़ाम, हमको माल जल्दी मांगता। फिर SHERBAAJ पाँच हज़ार रुपये निकालकर तबाला के आगे बढ़ाता हुआ बोला, यह लो पाँच हज़ार एडवांस, हमें पचास पीस चाहिए, सारा कीमत हम तुमको यहीं चुकता करेगा। शुक्रिया शेख साहब, अब आप निश्चिंत होकर जाइए और पाँच दिन बाद रुपया लेकर आ जाइए, आपका माल आपको तैयार मिलेगा। बहुत खूब, हमको तुमसे यही उम्मीद थी। अब हम चलते हैं, खुदा हाफिज़। सलाम साहब। तत्पश्चात SHERBAAJ हजारिका के साथ झोपड़ी से निकल गया। उनके जाते ही झोपड़ी के पिछले दरवाजे से डेविड अंदर दाखिल होते हुए कड़क कर बोला, तुम अव्वल दर्जे के बेवकूफ़ हो तबाला, तुम्हें दोस्त और दुश्मन में फ़र्क करना नहीं आता। लेकिन शेख साहब तो आपको अपना दोस्त बता रहे थे। वह हमारा दोस्त नहीं, पुलिस का आदमी है। मैं उसकी सारी बात सुन चुका हूँ। यह तो अच्छा हुआ कि मैं सही वक्त पर यहाँ आ पहुँचा था। उसकी बात सुनकर मैं बाहर ही रुक गया, वरना तुम्हारे साथ मैं भी फंस जाता।
हम्म, तो यह बात है। दूसरे ही पल तबाला ने सेतु को अंदर बुलाकर आदेश दिया, अभी जो शेख साहब यहाँ से गए हैं उनका पीछा करो और पता लगाओ कि वे कहाँ जाते हैं और किससे मिलते हैं और कहाँ ठहरे हैं। जी गुरुजी। कहने के साथ ही सेतु बाहर चला गया। उधर SHERBAAJ वॉकी टॉकी ऑफ करते हुए हजारिका से बोला, हमारी योजना का पहला चरण पूरा हो गया। यह तो पता चल गया कि अंग्रेज तस्कर यहीं है। मुझे तो हैरानी इस बात की हो रही है कि तुमने तबाला की नज़र बचाकर वह ट्रांसमीटर वहां कब रख दिया। मैंने झोपड़ी में दाखिल होते वक्त ही ट्रांसमीटर दरवाजे के पास चिपका दिया था। अब हमें तबाला की प्रत्येक गतिविधि की जानकारी मिलती रहेगी। लेकिन यह मत भूलो कि तबाला को हम पर शक हो गया है। उसका एक आदमी हमारा पीछा कर रहा है। यही तो मैं चाहता था। अब उसे हमारी असलियत का भी पता चल ही जाना चाहिए। हमारी असलियत का पता चलते ही वह सतर्क हो जाएगा। हो सकता है कालू राम की तरह वह हमें भी रास्ते से हटाने का इंतजाम कर दे। इंतजाम तो वह ज़रूर करेगा, लेकिन इस बार उसे सफलता नहीं मिलेगी। फिर जीप के निकट पहुंचकर SHERBAAJ अपना शेख वाला लबादा उतारते हुए हजारिका से बोला, अब तुम भी अपना मेकअप उतार दो। ठीक है। उधर हजारिका को असली रूप में देख सेतु चौंक उठा। ओह, वह तो फॉरेस्ट ऑफिसर हजारिका है। मुझे फौरन गुरुजी को खबर करनी चाहिए। अब चलो यहाँ से चलते हैं। तत्पश्चात वे जीप में बैठ वहां से चल दिए। उनके जाते ही सेतु भी वापस लौट पड़ा। जब उसने ओझा तबाला को जाकर सच्चाई बताई तो वह आग बबूला होकर बोला, तो यह हजारिका की चाल थी। मैं उसे जिंदा नहीं छोड़ूंगा। आज की रात उसकी जिंदगी की आखिरी रात होगी। अब मेरे लिए क्या आज्ञा है गुरुजी? अब तू जा और जोंगा को यहाँ भेज दे। जो आज्ञा गुरुजी। इतना कह सेतु चला गया। थोड़ी देर बाद जोंगा झोपड़ी में दाखिल हुआ। तबाला सर्प छड़ी उसकी तरफ बढ़ाते हुए बोला, जोंगा, तुझे यह सर्प छड़ी फॉरेस्ट बंगले में हजारिका के कमरे में पहुंचानी है। जो आज्ञा गुरुजी। जब जोंगा सर्प छड़ी लेकर जाने लगा तो ओझा उसे रोक कर बोला, यह काम तुझे सांझ ढलने के बाद करना है। तुझ पर किसी की नज़र नहीं पड़नी चाहिए। छड़ी रखने के बाद तू बंगले के आसपास ही रहकर उस पर नज़र रखना। अगर किसी गड़बड़ की आशंका हो तो तुरंत आकर खबर कर देना। मैं सब समझ गया गुरुजी, आप बेफिक्र रहें। तत्पश्चात जोंगा छड़ी लेकर चला गया। उधर SHERBAAJ वॉकी टॉकी पर ओझा तबाला का वार्तालाप सुनने के बाद बोला, आज रात ओझा अपनी तंत्र विद्या की मदद से तुम पर हमला करेगा। मेरी तो कुछ समझ में नहीं आ रहा, यह सर्प छड़ी का क्या रहस्य है? वह सर्प छड़ी मेरे कमरे में क्यों रखना चाहता है? सर्प छड़ी का रहस्य आज रात हम जान लेंगे, लेकिन हम ओझा की तंत्र विद्या का सामना कैसे कर पाएंगे? तुम फिक्र मत करो, आज की रात तुम्हारे कमरे में मैं तुम्हारे साथ रहूंगा। हमें किसी भी खतरे का सामना करने के लिए तैयार रहना होगा SHERBAAJ। मैं अपने साथ तुम्हारी जान खतरे में नहीं डालना चाहता। जब तक अग्नि बाबा की अंगूठी मेरे पास है, ओझा तबाला की तंत्र विद्या मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकती। यह अग्नि बाबा कौन है? इस अंगूठी का क्या राज है? यह एक लंबी कहानी है, मैं तुम्हें कभी फुर्सत में बताऊंगा। ओह, अग्नि बाबा और अंगूठी के बारे में जानने के लिए देखें SHERBAAJ और तांत्रिक बालूची। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है।
तत्पश्चात हजारिका कुछ नहीं बोला। बंगले पर पहुंच SHERBAAJ ने एक सांप पकड़ने वाली स्टिक का इंतजाम किया और फिर भोजन आदि करने के बाद बोला, अब हमें आराम करना चाहिए, पता नहीं रात कितनी देर तक जागना पड़े। ठीक है। शाम ढलते ही पिछवाड़े की एक खुली खिड़की से जोंगा फॉरेस्ट बंगले में दाखिल हुआ और दबे कदमों से एक ओर चल दिया। यहाँ तो गहरा सन्नाटा छाया हुआ है, लगता है बंगले में कोई नहीं है। लेकिन जब उसने हजारिका के कमरे का दरवाज़ा खोल अंदर झांक कर देखा तो चौंक पड़ा। ओह, साहब तो कमरे में ही हैं, पर सो रहा है, खतरे की कोई बात नहीं है। खतरे से निश्चिंत हो जोंगा कमरे में छड़ी रखकर बाहर निकल आया। फिर वह उस कमरे की ओर चल दिया जिसकी खुली खिड़की से वह बंगले में दाखिल हुआ था। अभी उसने उस कमरे में कदम रखा ही था कि एक शक्तिशाली घूंसा उसके जबड़े पर पड़ा। ढिशुम! आह! जैसे ही SHERBAAJ उसके निकट पहुंचा, वह SHERBAAJ पर झपट पड़ा, लेकिन SHERBAAJ ने जूड़ों के दाव का इस्तेमाल करते हुए उसे उठाकर नीचे पटक दिया। जोंगा उछलकर दूर जा गिरा। गिरते ही उसकी नज़र SHERBAAJ पर जा टिकी। SHERBAAJ उसी की तरफ बढ़ रहा था। ओह, यह कौन है? मैंने इसे इस इलाके में पहले कभी नहीं देखा। परंतु दूसरे ही पल जोंगा कुशल नट के समान उछलकर खड़ा हो गया और अपना खंजर निकालकर SHERBAAJ पर टूट पड़ा। किंतु SHERBAAJ सतर्क था। ओह, यह तो जरूरत से ज़्यादा ही फुर्तीला व ताकतवर है। दूसरे ही पल SHERBAAJ का घुटना जोंगा के पेट से जा टकराया। जोंगा दर्द से कहराता हुआ फर्श पर जा गिरा। फिर SHERBAAJ ने उसे संभलने का मौका नहीं दिया।
तो यह थी अब तक की कहानी। आगे की कहानी जानने के लिए बने रहें मेरे साथ। और हाँ, मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।
DHANYAWAD।